नितु कपूर के घर जब से आले बट बहु बन कर आई हैं, लोग उनसे जानना चाते हैं कि आक्ट्रोस कैसी बहु साबित हो रही है लोग गे भी जानना चाते हैं कि रंबीर कपूर कहीं जोरू के गुलाम तो नहीं बन गए शादी के बाद रंबीर कपूर का रवय या मा के लिए बदल तो नहीं गया नितु कपूर इन दिन अपनी फिल्म जुग जुग जीयों के प्रमोशन में बिजी है साथ ही वो डांस दिवाने शो की जज़ भी है ऐसे में पेपराजी अकसर नितु कपूर से रंबीर कपूर और आले भट पर सवाल करते हैं वो जानना चाहते हैं कि नितु कपूर अपनी नई बहु से खुश तो है वैसे नितु कपूर हमेशा पेपिराजी के सामने यही जटाती है कि रन्बीर कपूर के शादी से वो बहुत खुश है मीडिया के सामने वो जम कर अपनी नई बहु की तारीफ भी करती है हाली में नितु से एक इंट्रिव्यू में पूछा गया कि शादी के बाद रन्बीर कपूर बदल तो नहीं गए शादी के बाद रन्बीर पत्नी आलय भट और मा नितु कपूर के बीच बालन्स कर पाती है या नहीं कई हो मम्मी को भूल पूरी तरह से आलय में तो बिजी नहीं हो गए नितु कपूर की माने तो उन्होंने रन्बीर और आलय की शादी में इंजॉय किया एक एक रस्म में उन्होंने दिल खोल कर हिस्सा लिया उन्होंने ये भी बताया कि आले के साथ उनका रिष्टा वैसा ही है जैसा उनका उनकी सास के साथ था आले बहुत समझदार और प्यारी है नीतु ने कहा मुझे लगता है कि सास और बहु के बीच अगर कुछ डिफरेंस आता है तो इसमें गलती पती की है क्योंकि आप अपनी मा से बहुत प्यार करते हो और जब तुम जोरू का गुलाम बन जाते हो ना फिर मा को दिक्कत होती है अगर आप अपनी मा और पत्नी को लेकर प्यार को बालंस करते हैं तो इससे सब सही होगा नीतु कपूर की माने तो उनके बेटे रनबीर बीवी के आने के बाद बिलकुल भी नहीं बतले हैं वो मासे उतने ही चुड़े हैं जितना पहले चुड़े थे उन्हें रनबीर से ऐसी कोई दिक्कत नहीं है वो अपने प्यार को बालन्स करके रखते हैं नितु ने कहा कि रंबीर हमेशा मामा नहीं करते हैं। वो उने पाच दिन में एक बार कॉल करते हैं। उनका हाल चाल लेते हैं। नितु के लिए ये बहुत है। उन्होंने ये भी कहा कि रंबीर और आलिया को शादी को लेकर सला देने की जरूरत नहीं है। दोनों बहुत सम नितु कपूर इन दिनों बांदा की एक सुसाइटी में किराये पर रह रही है। आल्या के साथ ही रहते थे और इस दौरान चोथे के रस्म पर जब वो महमानों के तरह अपने घर पर आये थे तब उनकी बहुत ट्रोलिंग हुई थी। लोगों ने तब रंवीर को सला दी थी कि पिता के मौत के बाद तो उने मा के साथ रहना चाहिए। विरे पोर्ट ए24 पर रहना चाहिए।